कभी तो आते ही नहीं छेत्र में जब सुनाओ के समय हुआ तो आए फिर आजाएं परचा भर करें बीच में कभी आए नहीं कोई काम हुआ नहीं चाहता हूं लेकिन यह अनील राजभर जो है हमारे छेत्र से प्रत्यासी वह भी सही नहीं है उनको हटाना चाहते लेकिन लगा है उसी को सही है बाकी सब बेकार है खड़ी आदाव को देते हैं अगाज हो चुका है दो फेस के चुनाओ भी हो चुके हैं और तमाम राजनेतिक दल अपने अपने वादे और वादे भी कर रहे हैं यह तो आने वाला वक्त ही वताएगा कि उत्तर प्रदेश की गद्दी पे मुख्यमंत्री के रूप में कौन ब्रयाजमान होगा खेर इस वक्त हमाएं स्चिवपूर विधानसभा के हिर्दयपूर गाउं में हैं हम लोगों से बात करेंगे कि यहां पे किसकी लड़ाई है और कितने टक्कर की है यहां से किसकी सरकार बन लिए यहां सर्फ भाजपा ने यहां पे सपा की लहार चले हैं कौन है सपा अरविंद राजभर जी अनील राजभर जी भी हैं मंत्री भी हैं कबिनेट में और पिछली बार जीते बेते प्रचंट बहुमत से जीते थे क्या लड़ाई क्यों इस में जब चुनाओ के समय हुआ तो आए फिर आजाएं पर्चा भर करें बीच में कभी आए नहीं कोई काम हुआ नहीं इसले इनको ना पुस्टन लोग कर रहे हैं कि लगता है कि किन मुदों से मार खा गया है तो नहीं पता पाएं कि काम में क्या विकास वागवा है कुछ भी नहीं कि अट इस बताई बताई जलखुमी पैदा हुआ है कोकरी में पैदा कि एए है का दो तपारिंट यह थे ओं मंत्री जी राजभर परसे जाजभर की करकेदा हों करें को हुआ है कि मोदी इता तो यहां कितना देखते कि उख मंत्री तो जाए खराब हो या बुरा है थाइट बश्वा छोड़के ॉन्हीं तो बढ़िया तो ही है मंत्री में कितना जाहां पर यहां एक क्या कर रहे हैं सब्सक्राइब तो हैं उनको फटाना चाहते हैं लेकिंगर इनके अलवा से इनके अलावा चलेगा लड़ाइक इतने टकर कि राजबर्वार जीत रहा है उनका क्या नम है लोग है यह सब गुंडागर्थी बाल पर चल रहे हैं अईसे नहीं चलते हैं लोग फुन्डागर्थी चलती है इनकी उनका हो गया मायवति मायवति लडाई भी नहीं है और जीत करेंगे क्या अरे पूरे हिंदुस्तान को जो है कि वो दे रहा है अने दे रहा है सब कुछ दे रहा है खाने पीने का सामान दे रहा है क्यों नहीं हम देंगे क्या देगा मुलाहिम जीत करेंगे क्या करेंगे क्या देंगे हम यहां तो दोनों तरफ लड़ाई है लड़ रहे हैं दोनों लोग आइसी कोई बात है किसकी जीत अभी क्लियर नहीं कोई बता पाएगा इस बार भी जीते का भी जिते की हम दावे के साथ है यह राजबर बरसे जराथा कोई जराई लाने बाला नहीं है बहुत सरुम कोड़ेगा तो नहीं हम लोग के तो कोई बदलाव कुछ ने हुआ है जब से नगर निगम होता हुआ है जब से जाड़ू खाली लगता है आव तो कौनों कुछ होता नहीं गाउं का नाम हिर्देपुर में कितना हिर्दें बसा है आप तो बहुत अच्छे हैं अब इस टकर के कोई नेता नहीं है और सब्सक्राइब नहीं हिए comprendre है कि मोदी के टकरका या योगी चेते हैं का किर्दामति है इस नहीं इसुर्म होना चाहिए पक्रवाइब रोड इतने बढ़ियां बनी है हाईवे बन गया तो इसके पाध बना गया है इसके पहले दिये थे टैना उनका पीटा जी मुलायम सिंग भी थे अखलेज भी हुए क्या दिये समाजवादी पेंशन को देंगे कि सब को थोड़ा देंगे समाजवादी पेंशन को देखते हैं जिस नाम के आगे यादव लगा है उसी को सही है बाकि सब बेकार है समाजवादी खड़ी आदव को देते हैं जातिवाद उनके अंदर है मोगी मोदी और योगी के अंदर जातिवाद नहीं है उसे है तो सबसे अच्छे जो है कि वह अर्विंद केजिरिवाल इन लोगों से अच्छे हैं तो थोड़ा डाउन है ना कहां से विपाएंगी किस को देर है आप इसका पूंप भाजपा को अखलेश को नहीं नहीं है अरे सब का हमारा थ्वा मांसर्टा जो है हम करेंगे ना है अच्छा वोबैसी भी उपी में क्या कुछ तो मुसल्मान है देश को बांटने वाले हैं देश को तोड़ रहे हैं वह सिकोन ओड़ देगा वबै प्रधानमंदी के सब्सक्राइब आप लोग देखने हैं अरे कासी विसोनात मंदीर देखिए जाकर कि आप देखिए कितना वहां तो चले जाएंगे तो भूल जाएंगे हम कहां आ गए बहुत विकास हो रहा है हर जगहां सब कुछ हो रहा है इसमें कोई दोरा नहीं है पूरा बनार साथ सफाई हो गया अच्छा तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि हिर्दय पुर के हिर्दय में कौन उतरने वाला है और उत्तर प्रदेश की गद्दी पे मुख्यमंद्री के रुप में कौन बिराजमान होगा वारानसी से अभिनास कुमार पांडे उत्तर प्